एवरीवन it's prince here. तो आज का सवाल है मिनिमम कॉस्ट climbing stairs. सवाल क्या कह रहा है, हर बार की तरह मैं कहूँगा प्लीज़ सवाल को पढ़ लिया करो, बिकॉज आज से चार महीना बाद आपको नहीं याद रहेगा कि सवाल मैंने क्या किया था। एकदम जेई की तरह काम करता है DP, बिकॉज DP अगेन एक सोचने का तरीका है, ठीक है। अपन हमेशा लेमन की तरह आदत होता है किसी प्रॉब्लम को अटैच सॉल्व करने का, but recursion is a way जिसके थ्रू हम किसी भी प्रोग्राम में सॉल्यूशन को ढूंढते हैं, ठीक है, या फाइंड करते हैं या लिखते हैं। तो मान के चल रहा आपने अटेम्प्ट किया होगा, मकारी नहीं की होगी, बिकॉज देखो मैं, मेरा काम है गलतियों को बताना, ठीक है। अब मैं जितनी गलती बताऊंगा आपको, आपको उतना बेटर क्लैरिटी समझ में आएगा, और गलतियाँ तभी समझ में आएंगी जब आप गलतियाँ खुद से करोगे अटेम्प्ट कर करके, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूँ यार, बिकॉज ये वीडियो थोड़ा अच्छा होने वाला, मैंने काफ़ी कुछ इसमें बताया, पता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो, कमेंट कर दिया करो यार, काफ़ी मेहनत लगता है इस तरह का पूरा पीपीटी बनाने में और फिर समझाने में, बिकॉज मेरे लिए मैटर करता है विजुअलाइजेशन। बिकॉज आई नो जब आप चीज़ें विजुअलाइज कर करके पढ़ोगे ना कि डायग्राम में एक्चुअली क्या कह रहा है और कैसे करना है, तो आप चीज़ें बेटर समझ में आएंगी। तो स्टार्ट करते हैं। एन इक्वल टू थ्री है, मतलब कि आपको तीन स्टेट्स दे रखे हैं और सबका कॉस्टिंग है टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी। सवाल क्या कह रहा है, बेसिकली आपको स्टार्ट करना है इस पोजीशन से, ठीक है, और फाइनल स्टेप ये है, और बीच में आपको तीन स्टेप्स है टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी का। आप या फिर एक ही स्टेप ले सकते हैं या फिर आप दो स्टेप ले सकते हैं, आपके ऊपर है, ठीक है। अगेन प्रीवियस सवाल भी हमने इस तरह का देख रखा था, बट उसमें नंबर ऑफ वेज पूछा था, इसमें नंबर ऑफ, इसमें मिनिमम कॉस्ट पूछ रहा है कि टोटल मिनिमम कॉस्ट कितना आएगा। तो हमारे पास एक ऑप्शन ये बचता है कि हम यहाँ पे कदम रखें, पहला कदम यहाँ रखें, ठीक है, तो हमारे पास कॉस्ट कितना आ गया दस रुपये का, और फिर दूसरा कदम हम यहाँ रख दें, ठीक है। तो हम या फिर एक कदम भी चल सकते थे, फिर दो कदम भी चल सकते थे। दूसरा कदम हम तो यहाँ रखेंगे तो बीस रुपया, ठीक है, तो बीस, और फाइनल एक कदम जब यहाँ पहुँचेंगे तो फाइनल स्टेप आ गया, तो कॉस्ट कितना हुआ तीस रुपये, ठीक है। मेरे पास एक दूसरा ऑप्शन ये भी था, दूसरा ऑप्शन मेरे पास क्या था कि हम क्या करते हैं, डायरेक्ट यहाँ से यहाँ फिफ्टीन पे कर देते हैं, पहला कदम फिफ्टीन, और फिर डायरेक्टली दो कदम यहाँ जंप कर जाते हैं, बिकॉज हमें अल्टीमेटली फाइनल स्टेप पे पहुँचना है। आइदर हम एक स्टेप चले या दो स्टेप चले, ये हमारे ऊपर है, ठीक है। लेकिन जहाँ पे आपने कदम रखा उस वो कॉस्ट आपको पे करना पड़ेगा। मैंने डायरेक्ट यहाँ से फिफ्टीन पे पैर रखा तो मुझे फिफ्टीन रुपीज़ पे करना पड़ा, एंड फिर डायरेक्टली मैं दो स्टेप जंप करके फाइनल स्टेप पहुँच गया, तो यहाँ आया फिर पंद्रह रुपये, तो मिनिमम क्या है फिफ्टीन। इस तरह अगर आप और भी आप कॉम्बिनेशन बैठाओगे तो आपको सबसे मिनिमम जो वैल्यू मिलेगा वो फिफ्टीन मिलेगा। अल्टीमेटली हमें ये फाइंड करना है कि कितना मिनिमम कॉस्ट पे अपन फाइनल स्टेप तक पहुंच सकते हैं। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? आई नो जिन लोगों ने भी प्रॉब्लम पढ़ा होगा और उसके एग्जांपल्स को सॉल्व किया होगा, डेफिनेटली आपको समझ में आया होगा कि सवाल क्या कह रहा है और सवाल का क्लैरिटी हो गया होगा। मैं ये मान के चल रहा हूँ आपसे सवाल का क्लैरिटी हो जाना चाहिए कि सवाल क्या कह रहा है, और नहीं हुआ होगा जिन लोगों को वो डायग्राम देख के हो जाएगा, बिकॉज बहुत लोग थोड़ा सवाल में बहुत लोगों को कहना था कि क्लैरिटी नहीं है, but this is the actual diagram कि आपको कहना क्या है। ये है फाइनल स्टेप, यहाँ है आप, और ये है आपका तीन सीढ़ी, पक्का। चलो इस सवाल में बेसिकली हम लोग क्या करने वाले हैं, एक रिकर्सिव सॉल्यूशन लिखेंगे जो हम लोग करते हैं हमेशा, because now we are trying to learn DP. और DP का मैंने सबसे बेसिक आपको बताया कि आपको रिकर्सिव सॉल्यूशन लिखना आना चाहिए, और रिकर्सिव सॉल्यूशन को DP में कन्वर्ट करना is not a big deal. तो उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा और एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, और प्लीज़ इस एग्जाम्पल को ध्यान से समझना बिकॉज ये आगे चल के हमारा बेस कंडीशन बनने वाला है।
मैंने ये चीज़ पहले ही यहाँ समझा दिया। अब प्लीज़ इसको ध्यान से समझते हुए चलना कि आउटपुट क्या आएगा। यहाँ पे एरे है टेन, टेन का मतलब क्या है, मतलब कि एक सिंगल एलिमेंट है, इसका मतलब एक ही स्टेयर्स हमारे पास, मतलब कि ये यहाँ पे बंदा है हमारे पास, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं, और फाइनल स्टेप यहाँ है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्टली यहाँ पहुँच जाएंगे, ठीक है। हम ये भी कर सकते थे कि पहले यहाँ पहुँचते और दस रुपये पे करते हैं, फिर यहाँ पहुँचते हैं, ठीक है, तो दस रुपये पे करना पड़ता। बट अगर सिंगल स्टेप है तो क्यों हम एक सीढ़ी चढ़ के पैसा बर्बाद करें, हम डायरेक्टली दो स्टेप यहाँ जंप कर जाएंगे, पहला स्टेप और दूसरा स्टेप अपन जंप कर सकते हैं। जब डायरेक्टली जंप कर जाएंगे दो स्टेप तो हमें कॉस्ट कितना पे करना पड़ेगा, जीरो। इट मीन्स कि अगर सिंगल एलिमेंट है, if n is equal to equal to one, अगर एक सिंगल एलिमेंट है तो हम लोग रिटर्न कर सकते हैं जीरो, बिकॉज कॉस्ट जीरो आएगा, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं। अगर एरे है एम्प्टी, मतलब कि एरे ही एम्प्टी है, मतलब कोई सीढ़ी ही नहीं है, मतलब एक सिंगल सा ज़मीन है और उसमें एक बंदा खड़ा है, तो जब सीढ़ी है ही नहीं, कहीं जाना है नहीं, कहीं पहुँचना है नहीं, तो कॉस्ट क्या आएगा, जीरो। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आया होगा। अब आते हैं एन इक्वल टू टू पे, मतलब कि दो एलिमेंट आपको दे रखे हैं, दो सीढ़ी दे रखे हैं, बेसिकली दो स्टेप्स दे रखे हैं, टेन और फिफ्टीन। इसका क्या एक सिंपल डायग्राम बनेगा, देखो प्लीज़ सच बताना, जितने लोग प्लीज़ कमेंट करके बताया करो, जो जो मैं पूछता हूँ ताकि मुझे आइडिया लगे और आगे आने वाले जितने भी लोग वीडियोस देखेंगे उनको आइडिया लगे कि लोग कैसे अटेम्प्ट करते हैं। कितने लोगों ने ये डायग्राम बना बना के समझा था, जिन लोगों ने समझा था then they are good to go, वो सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है। जिन लोगों ने नहीं समझा था इट मीन्स कि वो सिर्फ सॉल्यूशन देखने के पीछे लगे हुए हैं। प्लीज़ पेन और पेपर पे आदत डाल लो यार किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, ultimately this is the best तरीका जिसके जिससे आप प्रोग्रामिंग सीख सकते हो। तो टेन और फिफ्टीन, तो मेरे पास क्या आता है कि मैं डायरेक्टली अगर मैं दो स्टेप जंप करूँ तो मैं यहाँ पहुँच पाऊँगा, ठीक है, और फिर एक स्टेप यहाँ डायरेक्टली, डायरेक्ट मतलब फिर एक जंप करके फाइनल स्टेप पे, या फिर अगर मैं डायरेक्टली यहाँ जंप करता, या फिर मेरे पास दूसरा ऑप्शन क्या था कि मैं यहाँ जंप करता, ठीक है, और दो स्टेप यहाँ पहुँच, दो स्टेप जंप करके फिर फाइनल पहुँच जाता, ठीक है। इट मीन्स कि दो ही पॉसिबिलिटी है अगर टू, टू स्टेप्स है तो। तो अगर मैं यहाँ पे जंप करता तो मेरे पास कॉस्ट कितना आता, दस रुपये का। अगर मैं और फिर दो स्टेप जंप करता और पहुँच जाता फाइनल पे, टू स्टेप यहाँ लिख देता, या फिर मैं फिफ्टीन रुपीज़ पे करता और एक रुपये जंप करता और पहुँच जाता फाइनल पे, ठीक है। इट मीन्स कि अब तो मिनिमम क्या है, दस रुपये पे करना, तो इस केस में इसका आउटपुट आएगा टेन रुपीज़, ठीक है। अब आते हैं इस केस में, या फिर हम यहाँ पे करें, यहाँ पे पैर रखें और दो स्टेप जंप करें, तो इस केस में क्या होगा हमारे पास जो कॉस्ट आया वो आया बीस रुपये का। या फिर हम डायरेक्टली यहाँ आते हैं दो स्टेप जंप करके और पे करते दस रुपये और फिर एक सिंगल स्टेप से यहाँ चल जाते हैं फाइनल पे, तो इस बार मिनिमम कितना आया, यहाँ पे भी दस रुपये आया। कुल मिला के ये मैटर करता है कि दोनों कॉस्ट में से अगर दो स्टेप्स दे रखा है तो या फिर कॉस्ट ऑफ जीरो पहला स्टेयर्स का कॉस्ट, या फिर कॉस्ट ऑफ वन दूसरा स्टेप का कॉस्ट, दोनों में से जो भी मिनिमम होगा हम लोग उसको ऑप्ट करेंगे। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर लॉजिकल इस चीज़ को समझो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। If n is equal to two Then we have to do this कि दोनों में से जो भी स्टेप्स का कॉस्ट मिनिमम होगा अपन उसको कंसिडर करेंगे जाने के लिए। क्यों भैया कंसिडर क्यों करेंगे? बिकॉज अगर मैं आपको सिंपल से स्टेप्स बनाऊँ, अगर दो स्टेप्स हमारे पास ऑप्शन में आते हैं, ठीक है, तो ये तुम्हारा हो गया फाइनल स्टेप, ठीक है, या फिर हम यहाँ पैर रखेंगे और दो स्टेप करके यहाँ चल जाएंगे, या फिर हम यहाँ पैर रखेंगे दो स्टेप करके एक स्टेप करके यहाँ चल जाएंगे। तो ये प्राइस मिनिमम होगा या ये प्राइस मिनिमम होगा, दोनों में से जो मिनिमम होगा अपन चल जाएंगे। आइदर यहाँ पहुँचने और यहाँ पहुँचने के बाद तो पैसा नहीं लग रहा है ना, बिकॉज फिर डायरेक्टली आप जंप करके पहुँच जा रहे हो, लेकिन यहाँ पहुँचने का तो पैसा देना पड़ेगा ना, यहाँ पहुँचने का पैसा देना पड़ेगा। तो दोनों में से जो मिनिमम होगा आप उसको रिटर्न कर दोगे एज आउटपुट। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया यार। प्लीज़ जिन लोगों को समझ में आता जाता कमेंट करके बताते रहा करो यार, बिकॉज इससे दोनों का बेनिफिट है, मुझे भी क्लैरिटी मिलता है कि बच्चों को कितना समझ में आ रहा है। और सच बता रहा हूँ, कमेंट करते रहने से आपका भी कॉन्फिडेंस काफी बूस्ट होगा। Now come to the recursive solution. अब रिकर्सिव सॉल्यूशन में मैंने आपको क्या सिखा रखा है कि हमें एक मैजिकल फंक्शन बनाना होता है और उसमें इनपुट और आउटपुट देखना होता है। बेसिकली जो हम मैं मैजिकल फंक्शन किसको कहता हूँ, रिकर्सिव फंक्शन को। मैजिकल फंक्शन या रिकर्सिव फंक्शन जो आप कह लो, उसमें हमें सबसे पहला काम ये देखना होता है कि उसमें इनपुट क्या जा रहा है और आउटपुट क्या निकल रहा है। तो इसमें इनपुट हम भेज रहे हैं, जो मैं फंक्शन डिज़ाइन कर रहा हूँ उसमें मैं इनपुट भेज रहा हूँ एक कॉस्ट नाम का वेक्टर, एक जो एरे और एक एन। एन क्या बता रहा है कि नंबर ऑफ स्टेयर्स कितने हैं, ठीक है, और कॉस्ट वेक्टर क्या है, उन सारे स्टेयर्स पे पैर रखने के पैसे। और आउटपुट क्या आएगा कि minimum cost to reach the top of the floor, मतलब कि एन स्टेयर्स चढ़ने के बाद जब हम रीच कर जाएंगे टॉप पे, लेट सपोज अगर एन इक्वल टू फाइव है तो कितना होगा हमारे पास, एक स्टेयर्स, दो स्टेप, तीन, चार, पाँच, इतना चढ़ने के बाद जब हम यहाँ रीच कर जाएंगे टॉप पे तो क्या कॉस्ट आएगा, ये हमें फाइंड करके बताना है। कोई प्रॉब्लम यहाँ आता किसी को? आई होप कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मैं हर बार कहूँगा यार प्लीज़ मेरी वीडियोस को स्टार्टिंग से देखा करो प्लेलिस्ट को, तब आपको बहुत ही बेटर क्लैरिटी मिलेगा और आप लिटरली काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करोगे। अचानक से बीच से किसी वीडियोस में आओगे एंड यू एक्सपेक्ट कि भैया DP समझा दो तो नहीं समझ में आता यार, आपको स्टार्टिंग से देखना पड़ेगा। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स बन के ही आपका पूरा का पूरा माइंड इवॉल्व करता है DP के टुवर्ड्स। तो अगर मैं आपको एग्जांपल समझाऊँ कि मिन कॉस्ट क्या है, इनपुट अगर एन इक्वल टू थ्री है और कॉस्ट है टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, तो ये डायग्राम बनेगा, कोई प्रॉब्लम, तीन स्टेप्स, फाइनल यहाँ पहुँचना है हम लोग को, ये बंदा यहाँ पे खड़ा है, आउटपुट क्या आएगा पंद्रह रुपये। इसका मतलब कि अगर एन इक्वल टू थ्री है और कॉस्ट वेक्टर आपको दे रखा है तो तीन स्टेयर्स पार करके हमें टॉप तक पहुंचने के लिए मिनिमम कॉस्ट आएगा पंद्रह रुपये। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को? कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर मैं इसी क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई कर दूं, यहाँ पे डाल दूं n equal to two with the same cost vector, cost vector same हुआ, इसका मतलब कि एन इक्वल टू टू अपन सिर्फ दो ही सीढ़ी कंसिडर कर रहे हैं, मतलब कि ये और ये। कॉस्ट वेक्टर भले ही पूरा सौ तक क्यों ना दे रखा हो आपको, लेकिन कंसिडर दो कर रहे हैं तो इसका कॉस्ट कितना आएगा दस रुपये, इसका कॉस्ट आएगा पंद्रह रुपये। तो इस केस में जो आउटपुट आएगा वो आएगा, आप बताओ, दस रुपये, ठीक है। क्यों? बिकॉज हमें इस दोनों का मिनिमम चूज करना है, जो हमने पिछले लेक्चर में समझा।
कैसे आया इस दोनों का मिनिमम वो भी मैंने समझा चुका आपको। आई होप आपको यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा होगा। अब आते हैं लॉजिक वाले पार्ट पे, जो मेरा मेन कंसर्न हमेशा रहता है कि रिकर्सिव फंक्शन को बेसिकली हम लोग ब्रेक डाउन करते हैं छोटे छोटे फंक्शंस कॉल पे, और यहाँ पे आता है लॉजिक। लॉजिक कैसे काम कर रहा है यहाँ पे? सी, मैंने बोला n is equal to five consider करो, मतलब कि फाइव स्टेयर्स है तो zero index, one index, two index, three index and ये रहा फोर इंडेक्स, ठीक है। चलो मुझे बेसिकली क्या करना है, मिनिमम कॉस्ट निकालना है। तो मैंने क्या बोला कि ये बंदा है, अगर मैं इसको इस वाले सीढ़ी पे पहुंचा दूं, ठीक है, इस सीढ़ी पे पहुंचा दूं, तो यहाँ से ये डायरेक्टली एक स्टेप लेगा और जंप करके फाइनल स्टेप तक पहुंच जाएगा। अगर मैं यहाँ तक इसको पहुंचाता हूँ तो इसका कॉस्ट यहाँ तक पहुँचाने का क्या होगा ये बताओ। तो मैंने क्या बोला कि जो रिमेनिंग के जो चार सीढ़ी बच गए, ये वाला जो सर्कल देख रहे हो डॉटेड डॉटेड में, रिमेनिंग का जो चार सीढ़ी बच गया, अगर मैं उसका मिनिमम कॉस्ट निकाल लूँ कि उस चार स्टेप्स को चढ़ने का मिनिमम कॉस्ट क्या आएगा और प्लस कर दूं इसके साथ, इस वाले कॉस्ट के साथ, तो मुझे या इस वाले स्टेप पे पहुंचने का कॉस्ट पता चल जाएगा। कैसे, मैं बता रहा हूँ। मैंने रिमेनिंग क्या बोला, n minus one stairs. N minus one stairs क्यों? बिकॉज मैं यहाँ पहुँचना चाह रहा हूँ। जब मैं यहाँ पहुँचना चाह रहा हूँ तो रिमेनिंग स्टेयर्स कितने बचे जिसका मुझे सम निकालना है मिनिमम, ये बचा ये जो कि चार है, एन इज इक्वल टू फोर, ठीक है, because n is equal to five था, फिफ्थ पे तो अपन ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो जो रिमेनिंग फोर है उसका जो मिनिमम कॉस्ट आएगा वो क्या, वो कौन निकालेगा, मिनिमम क्लाइंब। अब आएगा मैजिकल फंक्शन पिक्चर में, ठीक है। नाउ ये आ गया हमारे पास रिकर्सिव फंक्शन पिक्चर में। मैंने रिकर्सिव फंक्शन को बोला कॉस्ट एरे दे दिया और एन माइनस वन पास कर दिया। एन माइनस वन क्या बता रहा है, cost to cover n equal to four stairs, चार स्टेयर्स कवर करने का कॉस्ट। अब प्लस कर दिया इस वाले स्टेयर का कॉस्ट। इस वाले स्टेयर का कॉस्ट क्या आएगा, cost of n minus one. N minus one क्यों? बिकॉज ये हमारे पास कॉस्ट एरे अगर दे रखा है एन इक्वल टू फाइव तक, तो zero one two three four, ठीक है। तो एन इक्वल टू फोर क्या होगा, एन माइनस वन, ये हो गया इंडेक्स, ये बेसिकली इंडेक्स बता रहा है। तो cost of n minus one index वाला जो भी सम होगा वो बेसिकली इसका कॉस्ट होगा इस वाले स्टेप तक पहुंचने का। और मैंने क्या किया, cost to reach n minus one step, दोनों को ऐड कर दिया तो अपन इस जगह पे पहुंच जाएंगे। कोई प्रॉब्लम? मतलब कि यहाँ तक पहुँचने का मुझे कॉस्ट पता है और यहाँ तक अगर मैं पहुँच गया तो मैं क्या, मैं क्या करूँगा, एक स्टेप लूँगा और फाइनल स्टेप तक पहुँच जाऊँगा। लेकिन मेरे पास दूसरा तरीका भी है। मैंने क्या बोला, अपन एक कदम या दो कदम चल सकते हैं, तो मैंने क्या बोला कि क्यों ना बंदा को यहाँ पहुँचा देते हैं और यहाँ से दो स्टेप ले लेंगे, ठीक है। ये भी तो हमारे पास पॉसिबिलिटी है। तो मैंने इसके लिए क्या बोला, अगर मैं बंदे को यहाँ पहुँचाऊँ तो इसका सम क्या आएगा, रिमेनिंग कितना स्टेयर्स बचा, रिमेनिंग बचा हमारे पास तीन स्टेयर्स। क्यों? बिकॉज अपन एन माइनस टू एथ इंडेक्स पे हैं। मैं फाइनल डेस्टिनेशन से दो स्टेप पीछे आ गया एंड आई वाज लाइक कि यहाँ तक पहुँचाते हैं और बंदे को दो स्टेप कुदा देंगे आगे, ठीक है। तो इस वाले का मिनिमम कॉस्ट अगर मुझे पता चल जाए, मतलब कि एन माइनस टू स्टेयर्स का मिनिमम कॉस्ट पता चल जाए, जो कि हमारे पास तीन इस केस में अगर एन इक्वल टू फाइव है, मतलब कि अगर n equal to three stairs तक मुझे पूरा चलना है और कवर करना है तो उसका मिनिमम कॉस्ट कैसे आएगा। अगेन हमारे पास मिन क्लाइंब, मैं रिकर्सिव फंक्शन को कॉल करूंगा, वो जाने उसका काम जाने कैसे लाएगा।
मैंने क्या बोला, कॉस्ट एरे पास कर दिया, एन माइनस टू पास कर दिया। एन माइनस टू क्या बता रहा है कि एन माइनस टू स्टेयर्स तक का मिनिमम कॉस्ट निकालो। एन माइनस टू यहाँ पे होगा एन इक्वल टू थ्री, मतलब कि तीन स्टेयर्स का कॉस्ट निकाल के बताओ, और मैं इसका कॉस्ट जोड़ दूंगा, इस वाले स्टेयर्स का कॉस्ट जोड़ दूंगा, तो अपन यहाँ पहुँच जाएंगे। अपन जब यहाँ पहुँच जाएंगे तो दो स्टेप आगे कुदा देंगे, ठीक है। मैंने क्या बोला, cost of n n minus two index कर दिया, ठीक है, तो cost to reach n minus two step, इस दो का सम निकाल लिया ना। अब हमारे पास पॉसिबिलिटी दो बचता, अगर मैं इस बंदे को यहाँ पहुँचाता हूँ, इस वाले स्टेप्स पे लाता हूँ, तो इसका सम यहाँ तक लाने का सम क्या है, ये है, या फिर दो स्टेप कुदा देंगे, हमारे पास फाइनल जगह पहुँच जाएंगे, या मैं बंदे को यहाँ पहुँचा दूँ, ठीक है, और यहाँ पहुँचाने का सम क्या आएगा, ये आएगा, ठीक है। कैसे निकाला अभी तक हमने समझा, और फिर मैं इसको एक कदम कुदा दूँ, ठीक है। अब बताना है दोनों कॉस्ट में से जो भी मिनिमम होगा उसको हम ट्रीट कर लेंगे हमारा मिनिमम कॉस्ट। हो सकता है ना कि ये वाला कॉस्ट, हो सकता है कि ये वाला कॉस्ट मिनिमम आए, हो सकता है यहाँ तक पहुँचने पे हमारा कॉस्ट आ रहा है पंद्रह रुपये का, तो हमने क्या बोला एक सिंगल स्टेप लो और कुदा दो, और हो सकता है यहाँ तक का कॉस्ट पहुँचने का आ रहा होगा बीस रुपये। Whatever the possible case it is, हमें उससे मतलब नहीं, बस ये समझो हम दोनों पॉसिबिलिटी बचता है, दोनों स्टेप्स में से जो भी मिनिमम आंसर होगा वो हमारा फाइनल आंसर होगा। यहाँ तक मुझे नहीं लगता किसी का प्रॉब्लम हुआ होगा अगर उन्होंने लिटरली ध्यान से ये सारी चीज़ें समझी होगी तो, ठीक है। अगर मैं इसको कोड करके बताऊँ तो कुछ नहीं है, रिकर्सिव सॉल्यूशन लिख दिया हमने, मिनिमम कॉस्ट हमारा मिनिमम जो हमारा रिकर्सिव फंक्शन है, कॉस्ट नाम का वेक्टर, और एन क्या बता रहा है, नंबर ऑफ स्टेयर्स, ठीक है। बेस कंडीशन क्या होगा अपन आगे देखेंगे। रिटर्न कर दिया मिनिमम, मिनिमम क्या, min cost of n minus one stairs, मतलब कि अगर एन इक्वल टू पाँच है तो चार सीढ़ी तक का मिनिमम कॉस्ट मैंने फंक्शन को निकालने कह दिया, और फाइनल एन माइनस वन सीढ़ी पे जब पहुंच गए तो उसका कॉस्ट ऐड कर दिया। Same n equal to five अगर, तो एन इक्वल टू थ्री, मतलब तीन सीढ़ी तक का कॉस्ट निकालने के लिए कह दिया इस फंक्शन को, मिनिमम कॉस्ट को, रिकर्सिव फंक्शन को, और जो एन माइनस टू एथ सीढ़ी पे अपन पहुंचे उसका कॉस्ट ऐड कर दिया। दोनों में से जो भी मिनिमम होगा अपन उसको रिटर्न कर देंगे। अगर मैं बेस कंडीशन की बात करूं तो बेस कंडीशन मैंने हमेशा क्या सिखाया आपको, स्मॉलेस्ट वैलिड इनपुट पे हमेशा आउटपुट चेक करना है। तो ये हमारा फंक्शन है, तो कॉस्ट तो हमारा फिक्स है, एक हमारे पास वेक्टर है बेसिकली जिसमें कॉस्ट है सारे स्टेयर्स का, एन वेरी कर रहा है। तो मैंने आपको बेस कंडीशन पहले समझा रखा है, अगर एन इक्वल टू जीरो है तो रिटर्न कर देंगे जीरो, अगर एन इक्वल टू वन है तो रिटर्न कर देंगे वन, यहाँ रिटर्न कर देंगे जीरो, जीरो आएगा, ठीक है। अगर एन इक्वल टू टू है तो जो मिनिमम होगा कॉस्ट जीरो या कॉस्ट वन में से जो भी मिनिमम होगा अपन उसको रिटर्न कर देंगे, ठीक है। अगर मैं कंप्लीट कोड लिखूं आपको तो कंप्लीट कोड ये रहेगा, if n less than equal to one तो return zero, if n equal to two then return min of both. ये हमारा बेस कंडीशन आ गया और ये हमारा लॉजिक आ गया। आई होप कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको यहाँ। अपन इसको तुरंत भर में कोड करते हैं और आपको बेटर समझ में आ जाएगा कि क्या कर रहे हैं। सी प्लस प्लस यहाँ प्लीज चेक कर लिया करो, कुछ नहीं करना है यार, बस मैं यहाँ पे एक एक्स्ट्रा फंक्शन बना रहा हूँ, इंट मिन कॉस्ट, ठीक है, एंड एक वेक्टर बनाते हैं कॉस्ट इंट एन, ठीक है। और मैंने क्या बोला कि if n less than equal to one then what return zero, if n equal to two then what return min of cost zero and cost one, ठीक है, वरना रिटर्न कर दो min of what, min of min cost of cost pass करेंगे, एन माइनस वन पास करेंगे एन माइनस वन स्टेयर्स के लिए, और प्लस कर देंगे किसको, cost of N minus one, ठीक है, कॉमा, यहाँ पे फिर इसको कॉपी किया मैंने cost of n minus two and n minus, that's it. अब मैंने क्या बोला, यहाँ पे कर दिया इंट एन का एन पास कर दिया। बेसिकली इस मेन फंक्शन मैंने एक हेल्पर फंक्शन बना लिया यार, n is equal to cost of cost dot size and min cost, और रिटर्न कर दिया min cost of cost and n, that's it. तो इसको पहले इस टेस्ट को सबमिट करके देखते हैं, ठीक है, रन करते हैं। तो कोड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, सारा का सारा एक्सेप्ट हो गया, अब इसको सबमिट करके देखते हैं। No it's time limit exceeded, ठीक है। देखो 259 में टेस्ट केस पास किया, बाद बाकी टाइम लिमिट एक्सीडेड आ गया। इट मीन्स कि this is not a optimize solution. हम लोग को ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन यूज करना है कि ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन क्या होगा इस चीज़ का। तो इट मीन्स कि कहीं ना कहीं हमारे पास रिकर्सिव फंक्शन जो है ज़्यादा कॉल हो रहा है, वो हम लोग को स्टॉप करना है। कुछ नहीं, again it's time to convert the recursive code to DP code. ये हमारे पास रिकर्सिव कोड है, ठीक है, इसको अगर DP कोड में कन्वर्ट करना है तो कुछ नहीं, हम इसको मेमोराइज करेंगे। मेमोराइज करने से पहले एक चीज़ समझा दूँ, रिकर्सिव कॉल बेसिकली कैसे हम पता कर रहे हैं, हमारा DP कब यूज़ करते हैं, जब हमारे पास जो फंक्शन कॉल हो रहा है वो रिपीटेटिव हो रहा है, ठीक है। वो कैसे, अगर मैं आपको यहाँ पे फंक्शन कॉल समझाऊँ, अगर मिन कॉस्ट पास कर रहे हैं cost array for the five stairs, मैं उसको छोटा फॉर्म में लिख रहा हूँ फन ऑफ फाइव, तो फन ऑफ फाइव क्या कॉल करेगा, फन ऑफ फोर कॉल करेगा, थ्री कॉल करेगा, उसके साथ टू कॉल करेगा। फन ऑफ थ्री किसको कॉल करेगा, बेसिकली कॉल कैसे हो रहा है, एन माइनस वन और एन माइनस टू, ठीक है। तो फन ऑफ टू और फन ऑफ वन, ये फन ऑफ थ्री यहाँ पे फिर से कॉल हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास रिपीटेटिव है, ये रिपीटेटिव कॉल हम लोग को दिख गया, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, DP यूज़ करेंगे, DP is solution. और DP में और किसी भी कोड को DP में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मेमोराइज करते हैं। मेमोराइज करने के लिए अपन क्या करते हैं, DP एरे बनाते हैं। DP एरे क्या कर रहा है बेसिकली, ये जीरो अगर एन इक्वल टू फाइव है तो हर एक स्टेयर्स का कॉस्ट कैलकुलेट करके रख ले रहा है। अगर लेट सपोज अगर यहाँ पे एन इक्वल टू फाइव है तो अपन साइज अपन जो एरे बनाए वो क्या बनाए, DP of N plus one का बनाए, ठीक है। तो DP of N plus one में क्या सब में क्या किया, माइनस वन स्टोर कर दिया। जब सब में माइनस वन स्टोर किया तो ये टू क्या बता रहा है, ये DP ऑफ टू क्या बता रहा है, आप ये समझो। DP ऑफ टू बता रहा है कि अगर लेट सपोज सिर्फ दो स्टेयर्स होता, ठीक है, तो कॉस्ट क्या आता, सिर्फ ये बता रहा है। अगर दो स्टेयर्स होता तो कॉस्ट क्या आता, तो उसका जो भी कॉस्ट आता हम इसमें स्टोर कर लेंगे। अगर जीरो, अगर एक भी स्टेयर्स नहीं होता तो उसमें कॉस्ट क्या आता। ये फाइव वाला क्या इंडेक्स क्या बता रहा है, अगर फाइव स्टेयर्स है, ठीक है, तो कॉस्ट, मिनिमम कॉस्ट क्या आएगा पूरा का पूरा चढ़ने में। तो ये DP एरे समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि DP एरे बेसिकली स्टोर क्या कर रहा है, अपन मेमोराइज किस चीज़ को कर रहे हैं, अपन मेमोराइज इसी चीज़ को कर रहे हैं कि अगर three F one of three memoize कर, मतलब कि अगर तीन स्टेयर्स अगर बंदा चढ़ता है, सिर्फ तीन स्टेयर्स चढ़ता है, तो तीन स्टेयर्स चढ़ने का मिनिमम कॉस्ट क्या आएगा, वो इसमें स्टोर है। तो दिस इज द थिंग, अपन बार बार इसको कैलकुलेट नहीं करते, अपन स्टोर कर लेते हैं एक बार कैलकुलेट करने के बाद, ठीक है। अब कुछ नहीं यार, DP कोड बनाना बहुत ही आसान है।
कुछ नहीं किया मैंने, एक मैंने वेक्टर बनाया एक हज़ार एक साइज का। क्यों? बिकॉज जब आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ोगे तो आपको दिखेगा जो कॉस्ट का लेंथ है वो एक हज़ार दे रखा है। तो मैंने एक साइज बढ़ा के बना लिया। बहुत लोगों का सवाल रहता है कि एक साइज भैया क्यों बढ़ाते हैं। लेट सपोज अगर एन इक्वल टू फोर है यार, तो फोर्थ स्टेयर्स चढ़ने का डेटा कहाँ स्टोर करेंगे? अगर हम सिर्फ चार साइज का बनाएंगे तो, अगर हम चार साइज का बनाएंगे तो zero one two three, three index पे थोड़ी ना स्टोर करें, थ्री इंडेक्स पे तो ये स्टोर होगा कि थ्री स्टेयर्स चढ़ने का, थ्री स्टेप्स चढ़ने का कितना कॉस्ट आया। तो अपन प्लस फोर का बनाते हैं। फोर में क्या स्टोर होगा कि फोर्थ स्टेयर चढ़ने का, फोर स्टेप्स चढ़ने का कितना कॉस्ट है। तो अपन एक DP वेक्टर बना लिए। अब जब भी रिटर्न कर रहे हैं, पहले हमने चेक कर लिया ये कंडीशन, अगर DP ऑफ एन नेगेटिव है मतलब माइनस वन नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे DP. एल्स रिटर्न करने से पहले देखो यार, मैंने बस यहाँ पे स्टोर कर लिया, यहाँ पे मैंने स्टोर कर लिया, एंड अगेन मैंने यहाँ पे भी स्टोर कर लिया। कुल मिला के कुछ नहीं करते अपन DP सॉल्यूशन में यार। जब भी हम जो डेटा रिटर्न कर रहे हैं उसको स्टोर कर लेते हैं DP वेक्टर में, ठीक है। और जब भी पूरा का पूरा फंक्शन कॉल करने से पहले चेक कर लेते हैं स्टार्टिंग में टॉप ऑफ द फंक्शन में कि कहीं वो ऑलरेडी स्टोर्ड तो नहीं है। अगर स्टोर्ड तो अपन डायरेक्टली रिटर्न कर देते हैं। अपन इसको कोड करते हैं यार, बहुत ही सिंपल है। कोड में एकदम छोटा सा चेंज होगा यार, कुछ नहीं करना है अपने को। वेक्टर बनाना, vector of int DP of एक हज़ार एक माइनस वन से इनिशियलाइज कर दिया। एंड DP में मैंने क्या किया, कुछ नहीं, DP ऑफ एन स्टोर कर लिया यहाँ पे। रिटर्न करने से पहले बेसिकली बस स्टोर कर लो, नथिंग एल्स। और यहाँ पे चेक कर लो, if DP of N not equal to minus one, अगर ऐसा है तो रिटर्न कर दो DP of N, that's it, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अब मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ। बेसिकली जो मेरा टाइम लिमिट एक्सीडेड वाला कोड था मैंने उसे क्या किया, यहाँ पे ऐड कर लिया टेस्ट केस में। अब मैं इसे रन करता हूँ तो रन करने पे हमारा रॉन्ग आंसर आने लगा। क्यों? कोड एकदम परफेक्ट है यार, कोड में प्रॉब्लम नहीं है। ये leetcode का प्लेटफॉर्म का इशू है। प्लेटफॉर्म का क्या इशू है, मैंने DP एरे यहाँ ग्लोबली, समझना इस चीज़ को प्लीज़, बहुत बार इशू आएगा, आपको लगेगा यार कोड तो सही है, क्यों फट रहा है हमारा ये केस, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगेन ये प्रैक्टिस से ही समझ में आती है, ठीक है। तो मैं देखो, मैं डायरेक्टली इसको स्किप कर सकता था मैं कुछ बोल के, बट आई वाज लाइक कि गलती देखोगे तभी गलती समझ में आएगा। तो जो DP वेक्टर है, जो DP वेक्टर वो क्या कर रहा है, माइनस वन से इनिशियलाइज कर दे रहा है, ये ग्लोबली इनिशियलाइज कर रहा है, ठीक है, मतलब ग्लोबली ये इनिशिएटेड है। जब भी फंक्शन कॉल हो रहा है ना, तो ये DP वेक्टर में कुछ ना कुछ डेटा स्टोर हो रहा है। तो व्हाट वी वांट कि हर बार जब भी कोई नया टेस्ट केस इनिशियलाइज हो या रन हो तो DP वेक्टर फिर से पूरा का पूरा एम्प्टी हो जाए, माइनस वन पूरा का पूरा फिल हो जाए। बट इस केस में हो नहीं रहा है, हमारे पास प्री एग्जिस्टेंस वैल्यूज रह जा रहे हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, हर बार फंक्शन कॉल से पहले फिल नाम का मेथड कॉल करता, DP डॉट बेगिन, ठीक है, comma DP dot end comma minus one. मतलब कि हर बार फंक्शन कॉल होने से पहले मैं DP जो पूरा का पूरा DP वेक्टर है सब में माइनस वन स्टोर कर दे रहा। अब मैं इसको रन करता, नॉट सबमिटेड, राइट। तो कोड गलत नहीं था, जो DP वेक्टर है जो ग्लोबली स्टोर्ड है वो बार बार रीसेट नहीं हो रहा है उसकी वैल्यूज। वो हर हर दूसरे दूसरे टेस्ट के लिए जो DP वेक्टर उसमें वैल्यू एज इट इज रह जा रहा था। तो इसलिए मैंने हर फंक्शन कॉल के पहले एक बार पूरा का पूरा DP को रीसेट कर दिया और सब में माइनस वन फिल कर दिया। अब इसको सबमिट करते हैं। या सक्सेसफुली सबमिटेड। I hope आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा यार, और धीरे धीरे बहुत बेटर समझ में आ जाएगा। एक चीज़ जो हम बोलना चाहेंगे आपको, बहुत लोग टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पूछते हैं कि भाई इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा। इसका time complexity O of N होगा और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी ओ ऑफ एन होगा। क्यों होगा? Because of function of five हम कॉल कर रहे हैं, इसके बाद हमने क्या किया, फंक्शन ऑफ फोर कॉल किया, ठीक है, दूसरी बार फिर फंक्शन ऑफ थ्री कॉल किया, तीसरी बार फिर फंक्शन ऑफ टू कॉल किया, ठीक है, चौथी बार एंड फिर फंक्शन ऑफ वन कॉल किया, पांचवी बार again function of two call करेंगे क्या? नहीं करेंगे, ये वैल्यू यहाँ से उठा लेगा, ठीक है। फिर फंक्शन ऑफ थ्री पूरा का पूरा कॉल करेंगे क्या? नहीं करेंगे। क्यों? बिकॉज ये पूरा का पूरा वैल्यू यहाँ से उठा लेगा। तो अल्टीमेटली ये एक ही बार पूरा का पूरा फंक्शन कॉल हो रहा है हर एक एन के लिए, तो इसलिए time complexity O of N और space complexity O of N क्यों? बिकॉज हमने DP वेक्टर इनिशियलाइज किया था यहाँ पे, आपको ध्यान में होगा, ठीक है। तो प्लीज़ यार, आपको लग रहा होगा कितना तो आसान था, हम कर लेते, हमसे हो जाता, इतना भी नहीं होता आसान यार। ये DP का क्वेश्चंस अगेन धीरे धीरे हैबिट्स में आएंगे। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करो, नोट्स बनाते चलो, सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए टिप्स बता रहा हूँ मैं। नोट्स को रोज़ रिवाइज करते चलो और क्वेश्चंस को खुद से प्रैक्टिस करने की आदत डालो। जब भी मैं कहता हूँ प्रैक्टिस करो तो प्रैक्टिस करो, रिकर्सिव सॉल्यूशन लिखो तो खुद से लिखो, रिकर्सिव सॉल्यूशन को खुद से DP में कन्वर्ट करो तो खुद से करो। धीरे धीरे बहुत अच्छा पिक्चर क्लियर हो जाएगा। प्लीज़ कमेंट कर दिया करो, लाइक कर दिया करो, बहुत मेहनत लगता है सच में वीडियो बनाने के लिए। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।